नमस्कार आप देख रहे हैं डिज्याना नियूज और हमारे इस खाश शो क्रेजी क्रिकेट में आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है मैं हूँ अभिशेक मिश्रा और आज IPL में चेननेई वर्सेस लखनों की टीम के बीच मुकाबला होना है दोनों ही टीम में एक-एक मेच खेल चुकी है और परास्त का सामना करना पड़ा है तो जाहिर सी बात है कि कोशिश करेंगी दोनों टीम की जीत का खाता आज खोला जाए तो जबरदस ये मुकाबला होने वाला है लखनों पहली बार चेननेई के सामने होगी तो चेननेई के सामने भी लखनों जैसी नई टीम चुनोती खड़ी कर सकती है देखना खास होगा कि क्या कुछ हो सकता है लेकिन उससे पहले हमारे एक्सपर्ट से जानना चाहेंगे कि आखिर किसका पढ़ला क्यों और किसलिए बारी दिखाई पढ़ सकता है हमारे साथ मौझूद है वरिष्ट खेल पत्रकार और अपने समय के जानदार क्रिकेटर नरेंदर भाले जी सर आपका बहुत-बहुत स्वागत है और हमाई साथ मौझूद हैं क्रिकेट की नई पौत को पेदा करने वाले क्रिकेट के शांदार खिलाडी कपिल शेंगेजी सर आपका भी बहुत-बहुत स्वागत है बाले सर आप से शुरू करता हूं मैं कल के मुकाबले को लेकर क्योंकि कल जिस अंदाज में आरसी बी ने मुकाबला जीता एक बहुत छोटा टोटल था केके आर ने कोई बहुत ज़्यादा लक्ष नहीं दिया थे लेकिन उसके बावजूद ये टीम लडखडाती हुई दिख केवल सुनिल नरेन एक अफवाज छोड़ दिया जाए कि इतनी ओस के बावजूद भी उसने जो गेन बाजी करी है वो स्पिन गेन बाजी का उत्कुष्ट नमूना था मतलब इतना बॉल गीला हुने के बावजूद भी उनके चार और मात्र गैरा रंग तो ये उनके क्लास को दर्शादा है कि सुनिल नरेन में क्या क्लास है लेकिन जैसे दूसरी तरह रसेल अर्नाल्ड तो एक तो बल्की भी बहुत है वो फिल्डर है अच्छे है लेकिन बालिंग उनकी बहुत कम जोर है और कल सबस्वरी गलती यही करी उन्होंने कि जो वेंकटे शाहियर जिसको उन्होंने वेंकटेस्को दी और सारा प्रिशर वेंकटेस्क प्यागिया और उस ओर में दो चोके पड़ गए और सामने जो बादे बैट से खेलने वाला खिलाडी हो तो फिर कोई वह तो गेन बाद समाझता ही निया ना हर जल पटेल ने कल वही किया कि दो चोके जबादी सारा प्रिशर इस पर डाल दिया तो यह नहीं होना चीए और एक्चुल में क्या होता है देखो यह बहुत छोटा वार्मेट है उसके बहुत जूद भी मैं हमेशा कहता हूं कि टी ट्वेंटी के अंदर दो चीजे बहुत जरूरी एक तो निरंतरता तो दूसरा सयम अगर आ आते से छे चार चार नहीं मार सकते हो अदमी के बसकी नहीं उसके लिए बहुत रिफ्लेक्स वाला के लाड़ी चीए और यह वेंकड़ सेयर गलती हर बार करते आ रहा है पिछले सीजन में क्यों सक्सेस रहे हो कि शुरुआ से ओपन आते रहे हो पिछले सीजन में और उन्ह आते सार उसके उपर आ जाता है तो वह पेले युगा के लाड़ी है ऐसा को अंतराष्टी बहुत अनुभाव नहीं हो सादमी को अब उस बंदे को अगर यह अरकते करोगे उसके साथ में तो परफॉर्मस आएगा ही नहीं उसका कि किसी भी सूरत में नहीं आएगा जिसे र लगाये कल तो पोटेंशल उस खिलाड़ी में भी बहुत है एक तो उसकी आहिट कम है तो शॉर्ट गेंदे खेलने में उसको बहुत सोलेत रहती है अराम से पुल शॉट भूत इस मामले में कोई दो मत नहीं कि आजके तारिक में बेस पुल शॉट लगाता से इतना माइनस तो चलेगा लेकिन जहां तक आप में अगर सयम नहीं है जैसे में एक्जामबल दूर की शुम्मन गिल शुम्मन गिल पकड़ा और उसको बीटिंग पर तीसरी गें खड़ी कर दी अरो भी आप पहला देखो तो सही कि विकेट पर गें टपा खाने के बाद धीर फसक सब्सक्राइब कर देखो इसमें भी सक्सेस टेस्ट मैच सही है कि जब तक आप सिंगल डबल नहीं बनाओगे स्ट्राइक रोटेट नहीं करोगे तब तक गेंबार डिस्टर नहीं होगा इस मामले में अजरुदिन को मानता हूं मैं बेस्ट एक्जामबल के टेस्ट मैच मे अब आठाट करोड़ नो करोड़ में यह बिकेंगे तो इन्होंना अभी किया क्या है एससा क्या परफॉमंस इनका लेकिन दिया तीवतीन आद तो भुना लिया लेकिन यह नहीं पूना पाई अब देखो में सीच क्या है कि मुंबई के जो विकेट उस पर जो फास गें नि को ज़ती कर रहा है कि पेली बात तो यह कि आपको दीमी गाइं डालनी क्यों है आप आप की जो नेचरल बोलेंगे वो करो आप क्यो अंदर से लिए उस पर टाले में को आपको अब फोल्टा चली जाती यह और कर चक्कर मैं उस पे छे पड़ जाता है चार पड़ जाता है तो यह गलती नहीं होना चाहिए इसलिए मैंने जो बोला कि एक तो निरं तरदा हो नहीं चाहिए दूसरा सयम होना चाहिए सबसे बढ़ी चीज़ है कितना सहमत है सर आप क्या काएंगे जी बिल्कुल हमारे वरिस्ट ग्रिगेटर रहे हैं बाले सर और जिस तरीके से इन्होंने बहुत सारी चीज़ें को आपके सामने रखा है मैं समस्ता हूं कि वो सारी चीज़ें होने चाहिए एक एक एज ग्रिगेटर अगर आप इतने बड़े प्लेट फार्म पे मां खेल रहे हैं और पहली दूसरी बॉसरी बॉल पे इस तरह से आउट होके जा रहे हैं सबसे बड़ी बात यह है कि क्रिकेट इंडिया में धर्म की तरह माना जाता है लोग बहुत सारे लोग आपको देख रहे हैं वहां पर जो यंग स्रह है वो आपको फॉलो करने की कोशिश कर रहे हैं बड़ अगर आप इस तरह की शॉर्ट खेल होगी तो उनका क्या माइंड सबसे पर जाते हैं तो यह जब आपको मालुम होना चाहिए अब आप जब आप डगाउट में बैठे हैं डगाउट में बैठें हैं तो आप यह भी देखो कि विकेट का नेचर का है कहां से बॉल कितना स्विंग हो रहा है कहां पर क्या वह बहुत सारी चीजें डिपेंड क लेकिन अगर वह आके इस तरह के शॉट्स खेल के आउट होता है तो मैं समझता हूँ जो प्रेजेंट में इतने सारी जैसा कि इनोंने बताए कि 8 करोड रुपए 10 करोड रुपए में टीमें खरीद रही है इने प्लेयर्स को तो इनको वहां पर वह दिखाना चाहिए अपन आपको फॉलो करना चाहते है उनको भी अच्छा नहीं लगेगा यह बहुत जरूरी है कि आप विगेट पे खाड़े के रंस बना और जैसा कि सर ने कहा कि सिंगल मैं समझता हूँ कि पहला रन जो सिंगल सोता है वो आपको अपने सिंगल बनाया न तो जब आप सिंगल लेक आपको लगता है मैंने एक रन बना चुका हूँ मैं अब यहां से में पारी की शुरॉआत एक कॉन्फिट डेवलाब बिल्कुल हंड़िट परस हंड़िए आपके लिए आपके सामने सबसे बड़ा एक्जम्पल चेचाश्वार पुजा रहा है कि वो विकेट में जब तक तो चुक तो खिलता रहता मतलब एक्चुल में डेट डिफेंस अब डेट डिफेंस के बाद आज क्या पोजिशन हो गई कि आज आप सीधे टीम से बाहर हो गई क्योंकि पिछले देड़ साल में आपका कोई परफॉर्मस नहीं है तो क्यों नहीं है क्यों नहीं है जब तक को भी सायम का पार्ट पढ़ना पुड़ेगा क्योंकि बिना इसके गतिने देखो सचीन का भी एक्जामपल यह लो सित्य सीवे बंडे के बाद सचीन की सेंचुरी आई थी लेकिन उसके बाद जो उसमें उन्होंने कंसिस्टन्सी रखी रहनों की नेकिन रंतलता दिखाई रिटार्मेंट तक जारी रही वह तो वह दिखता है ना आपके आख में युगा खिलाली सब जानते हैं कि इतना पानवाला समझता है आप वहां पर आप लोगों के सुनों आप डायलाग आपको मज़ा आगा कि लोग क्या बात करते हैं उन्होंनों क्रिकेट कभी नी खेला लेकिन देख देख कियो पंडित और यह क्या आए खिलने के बार सीखने के बाद बढ़ बढ़े इंटर्इन नेस्टन कोचे से आपको शिख देने के लिए बार बेट के आप मैच देखरों बॉल स्क्वां किया और ऑनकर सब्सक्राइब कर सकते हो बार बेट के यह करना ही कापिल सर एक सिंगल डबल्स के हमने बात की तो कल हम देखे जो मुकाबला हुआ तो इतना जरूर समझ में रहा था कि विकेट असार नहीं था एक कम टोटल खड़ा कर पाई केक्यार उसको चेस करने में भी आर्सी भी को बहुत जादा मशक्कत करना पड़ी तो यह अब कहीं करना कहीं आपको लगता है कि जो अभी तो शुरुवाती स्टेज पर पूरा टूनामेंट कि अब टीमें समझें कि अगर टफ विकेट है तो उसी बाउंडरी के बजा एदि सिंगल डबल बनाते जिसकी हम बात करने तो शायद कल केकर का जो टोटल होता वो वन फोटी प्लस होता और वो जीत के रहन हो जाते दस पंदरा क्या कहेंगे आप कि स्ट्रेटेजी बदलने की जरूरत है जहां बिल्कुल जब आपके सामने ऐसे विकेट होते हैं जहां पर आपके बॉल बैट पर नहीं आ रहा है आपको एफट करना पड़ रहा है बॉल को आपको मैं भी स्विशन में बोल चुका हूँ मैं फिर बोल रहा हूं आपको कि जब आप सिंगर्स लेना स्टार्ट करते हैं तो वहां से आपका confidence लेवल बढ़ता है वो क्रिकेट में बहुत महात्मूर है कि अगर आपको confidence आप में आ गया तो फिर वो कोई सा भी baller हो आप फिर जह यह है कि जब हम बैटिंग करने जाते हैं जब प्लेयर खड़ा होता है तो उसकी मानसिकता सोच यह होनी चाहिए कि कहां पर दिक्कत आरी इसको खेलने को जो स्टाइक पर है और वो उसको वह माइंड सैट करके चलना चाहिए कि हां यहां पर इसके प्रॉलम आरी मुझे यह शॉर्ट इसके लिए यहां खेलना तो यह बहुत ज़रूरी है कि आपको उस विगेट का अंकलन करना बहुत ज़रूरी है जहां पर आप एक अच्छी पारी को शुरू करने जा रहे हैं तो आकलन इसलिए भी जरूरी है क्योंकि कई बार सिंगल डबल्स T20 फॉर्मेट में ज़्यादा काम आते हैं हमने UAE में भी जो लास्ट पूरा संसकरन हुआ था उसमें देखा कि कम टोटल रहे और अभी भी हम देख रहे हैं कि जितने भी मुकाबले हुए है वो आखरी अवर तक लगबग लगबग खिचा है तो यह चीज बता रही है कि विपक्षी टीम के लिए भी उतना आसान नहीं होता मुकाबला जितना कि हम कम टोटल के बाद सोचने लगते हैं कल के क्यार ने जब कम टोटल बनाया तो लग रहा था कि एक तरफा मुकाबला जाएगा लेकिन दूसरी तरफ RCB की शुरुआज भी उसी अंदाज में रही और RCB कही ना कहीं बल लिए में आज की तारिख में सबसे बेस बल्लेबाद अगर कोई है तो वह राट कोली क्योंकि खेल के जो तीनों इंटनेशनल फॉर्मेट इन फॉर्मेट उसका एवरेज जो है पचास के ऊपर है तीनों फॉर्मेट में और अभी आज की तारिक में उसकी भी स्थिती करना पड़ेगा तो इसका मतलब क्या है कि उनका आत्म विश्यास कहीं हिला हुआ हुआ है अज की तारिक में उनको दुनिया बेस बैस्टमन मानती वर्ल्ड का तो एसे नहीं मानती क्योंकि उसके पीछे थी लेकिन अभी यह कंसिस्टनसी में क्या है बैड़ पैच आता है लेकिन विराइट उस चीज से उबर नहीं नहीं चाहते मुझे ऐसा लगता है उनकी अपरोज देखके तेवर तो बहुत दिखाते हैं वो जरा सा कुछ हो जा सामने वाले को क्लियर दिखता आपको टीवी बे भी गाली बख रहा है बालर को गाली निगालता आउट को जो ब लुमें कामें नहीं आओगे यह उतावलापन हमेशा ले डूबेगा और अभी हो क्या रहा है कि रंद बंदी रहा है उनसे चिड़-चिड़ा डो रही है और वो असर जो है उनके खिल पर सीथे सीथे दिख रहा आपको कपिल सर क्या कहेंगे विराट कोली एक अच्छी इनिंग की ज़रूरत है जो उनके confidence को डेवलप करेंगे और उसका असर सीथे-सीथे भारती टीम पर भी पढ़ने वाला है तो यह आई-पिल कितना important है इस खिलाडी के लिए बिल्कुल जैसे कि भाले सर ने कहा है विराट कोली एक बहुत बड़े प्लेयर है हमने कहीं बार उनकी बहुत सारे इनिंग्स ऐसी देखी है जहांबर जितने भी दर्शक हैं वहां का रुट बेटने कि आरे वाव कितनी अच्छी बलिवाजी की है लेकिन आज कहीं ना कहीं हमेशय के लिए उसके में फ़ेशा कर रहा है वो चांश करते हैं उसको चांस मिला है तो उसके साथ में आपको काम करना चाहि prevents उसके साथ में कंदा से कंदे मिला के आपको बोलना चाहिए कि हाँ लेकिन हाँ यह चीज मुझे भी जैसा कि बाले सर ने कहा मुझे भी चीज दिखाई देती है कई मैचेस उसके बाद में देखे जब उनसे कप्तानी ली गई उतने confident नजर नहीं आए फील्ड पे जितने as a captain वो वहाँ पर लीड करते रहते थे तो वो कही ना कही वो चीज है और एक player के लिए जहां तक मैं समझता हूँ confidence होना बहुत जरूरी है जब वो रन बनाने फील्ड पे उतरता है तो एक positive सोच के साथ उसको जाना चाहिए कि आज मैं ऐसा करके आऊंगा कि लोग बोलेंगे कि हाँ याराज इसने बहुत अच्छा किया है वो कही ना कहीं कमी मुझे नजर आए एक शांदार बल्लेबाज है आपकी कही शांदार इनिंका में भी साक्षी हूँ तो एक बल्लेबाज के बतोर क्योंकि आप भी एक शांदार बल्लेबाज है इस कॉंफिडेंस को वापस पाने के लिए आखिर खिराडियों को किन चीजों का एक बहुत जादा ध्यान रखना चाहिए देगे मैं समझता हूँ कि जो पुराना है उसे भूलना चाहिए जो चला गया उसको हम याद करके अकर प्लान करेंगे सोचेंगे तो कहीं ना कहीं हमें वो मतलब विराड कोली भूल जाएगी तीन साल से मेरी शतक नहीं लगी है यह नहीं लगी है कुछ नहीं लिए बिल्कोल एक नहीं शुरुआज नहीं शुरूआज देखिए हर बैट्समेन जब बैटिंग करने जाता है तो वह पारी की शुरूआद करता है अगर वह 100 बनाता है तो रेकॉर्ड में होता है 100 बनाए जीरू बनाता है तो तो अगर वहां पर वैटिंग के लिए जा रहा है तो एक पॉजिटिव सोच के साथ जाने ही चाहिए पिछला भूलो जो नया है अपने सामने है उसको भुनाने की कोशिश करो और वहां अगर आ आने के लिए हमें बहुत जरूरी है कि हम उन सब बातों को भूले और एक नई श्रौात करें और नए सेरे से हम हमारी पारी को बढ़ाएं और अभी विराट कोली में बहुत सारा क्रिकेट बाकी है और हम निशित रूप से अभी कुछ ऐसा मुझे लग रहा है अभी इस ची बिल्कुल बिल्कुल और अब बात कर लेते हैं चैन्नेई वर्सेस लखनाउ खास मुकाबला है सभी की निगाहे रहेगी बड़े-बड़े खिलाडी है इन दोनों टीमों में तो अब कौन आज जीत के साथ अपना खाता खोलता है चैन्नेई या लखनाउ सर क्या कहेंगे जहां तक यह दोनों टीमों को सवाल है तो अपना उपनिंग मैच दोनों यहार चुकी है उसके बाद सामने है और दोनों टॉस भी आरी थी और अभी जो हम लोग ट्रेंड देख रहे हैं कि टॉस जीतने के बाद पहले गेंदबाजी का फैसला करती है टीम और महां एक लॉजिकल ब्लॉकेज है मिंटल ब्लॉकेज हर खिलाडी के दिमाग में कि रात कुछ भी हो जाया आत को उस गिरेगी और ओस गिरेगी तो गेंगरिप करने में दिक्कत आएगी लेकिन इस मिठ्य को कल किसने तोड़ा सुनेल नरहन ने दोड़ा कि चार ओवर मातना गैरा र तो यह जो यह अपरोच जो है जैसे विराठ का मिना नाम रिया है शिडोखला कुछ भी हो जा है अर चीज में चिड़ता है तो यह यह चीज आपको दोनी में कभी नजरन यागी क्यों दोनी शुरुवात से आपको मैचूर प्लियर ही देखा आपने दोनी को आपने कर प्स सब्सक्राइब करता है और बहुत गंदा तरीका है एक्सप्रेस करने का उचीच को अरे सामने वाला बल्लेबाद आउट हुआ आपके बॉलर ने विकेट लिया तो आपको खुछ होना चीए आप उस बेट्समन को याली बकरो जारा आउटो के तो यह कुंसा तरीका है यह कु उसने अपना बेंचमार कुछ सेट किया है कि यह कोली और यह कोली कुछ बूने नजर आ रहा है नाम विराट है लेकिन बूने नजर आ रहा है क्योंकि उनका आत्म इश्वास कहीं लुग हुला हुआ है तो उसके लिए कहा है उनको एक तो मेडिटेशन की बहुत ज़रू हो है फिर आता है आत्म इश्वास और फिर आखरी में दो मेना मंत्र आपको दिये निरम तरता और सहीं तो यह सारे चीजों का जो निचोड है यह आपको दोनी मिलागा और आज चुकि दोनी हमने देखा कि कप्तानी अब रवीन जड़ेजा के पास में तो प्री ओके उस दिन लो कि पंड़े खालता है और उस मैंच को जिता है दोनी को लगा कि नहीं, अब मुझे जो मेरा क्रिगेड है, मैं जो बहुत कूल होके क्रिगेड खेला, पहले भी खेला करते थे, बट कहीं ना कहीं, एक प्रेशन होता है, आप फील्ड पे खड़े हैं, एज विकेट कीपर खड़ें, पूरी फील्ड आप सैट करते थे, उसके मोहिन अली भी आज जोइन करने वाले हैं, शाइद सेंटेनर को बाहर करके, आज मोहिन अली टीम में आधा हैंगे, पिछले संस्कारण में मोहिन अली शांदार खिलाडी बनकर उब रहे थे, फॉर्म में दिखाई दे रहे थे, आल रांडर खिलाडी हैं, सर कितना फर्क अपतानी गरी हो, वो कर रहा है, तो वो कहीं न कहीं गाईड़ तो करता रहता है, आप देंगा मैच गोर से तो यह अमारी पहले शो में बात हुए थी कि अगर इस पूरे टुनामेंट में सबसे रिलेक्स केप्टन कोई होगा, तो वो जड़े जाओंगे क्योंकि उनके पी जड़े जा के लिए वो है, धोनी की विकेट के बिचे रक्षा करना, और वो मांसी ग्रूप से भी रक्षा कर रहा है जड़े जाओंगे, वेसे भी उनका बहुत फिवरेट खिला रही है, और वेसे भी तीनों विदावों में माहीर है वो, बैटिंग में भी बॉलिंग में लेकिन हो सकता है कि या लगनो जायन्स कुछ करें, अब कल पिछले मैच में जिस तरीके से आउट होए, केल राहूल, तो वो शमी की इतनी खुबसूरत गें थी, कोई भी बल्ले बाज होता है, वो बाल एज ने नहीं आई थी बस, वो बाल स्टम को चुम के चुमने के लेकिन सर अब यहाँ जवाबदारी लेना पड़ेगी बल्ले बाजो को लखनाओ की, नई टीम है, कई ना कई नया पन के साथ साथ यह बताना पड़ेगा कि इस टीम को नजर अंदाग नहीं किया जाए, केल राहूल को चार्ज लेना पड़ेगा, पंजाब में हमने देखा बतोर ओपनर शांदार बल्ले बाजी की थी, लेकिन पिछले मुकाबले में कहीं न कहीं तोड़े भागगेशाली नहीं रहे, लेकिन आज मनीश पांड़े इनको लूइस को सबको अपनी जवाबदारी रहना पड़ी जे हाँ, बिलकुल, अविशेग जी, मुझे इसा लगता है कि आपके अगर शुरुआत, अगर स्टार आपको अच्छा मिलता है, तो जो मिडिल ओर के बैट्समन है, उनको इसा जाता है, क्योंकि उन्हें लगता है कि आर 50-800 बन चुके हैं, अभी हमें जाके अपना खिलना लेकिन जहां यह विकट आउट हो जाते हैं उपर के अच्छे जहां आउट हो गया, तो कही ना कही वह जो जो उनके फैवरिट शॉट है, बैसमझ का हूँ, वह ब्लॉक हो जाते हैं, जहां वो चाहते हैं कि मैं हां कावर्स की उपर से मुझे मारना है, मिड़ा और मिड़ा हमारा चला जाएगा, और अगर विकट मेरा जाता है, तो एक बहुत बड़ा स्कोर जहां मैं प्लान कर रहे हैं, वो स्कोर बन नहीं पाएगा, तो मैं समझता हूँ, जो स्टार्ड है, अगर आप ऐसे ओपन आ रहे हैं बैसमें, तो उनको अपने जिम्मेदारी समझना चाह है, और अगर आज उन्होंने रंस बनाना स्टार्ट की, जब आप देख सकते हैं कि लखनौ जो मिडल ओर बैसमें वो बहुत अच्छी बल्लिबाजी करें कि पिछले टाइम, इसने बहुत अच्छा परफॉरमंस दिया केल राहूल ने, लेकिन उसके पीछे रिजन क्या था परफॉरमंस के पीछे यह दियाने का मैंग अगरवाल क्योंकि सेकंड इंड पे जिस कंसिस्टेंस इस मैं करन बना रहे थे ओपनिंग में तो इसको मॉरल सपोर्ट बहुत तकड़ा था केल राहूल को कि मालूम ता कि या चलो मैं आउट हो गया तो मैं करन बनाए भी तो अ सब्सक्राइब के नजडिक आता और स्लो कहलना लगता यह नहीं होना चीए एक बार आपने फोर्ट गियर लगा दिया उसके बाद आप सेकंड गियर में गाड़ी चलाने की उसके बाद इसके लिए क्या है कि इनिशेटीव लेके केल राहूल को पहले अच्छी शुरुवा पीछे वाले क्या करेंगे जैसे अभी पिछले दोनों मैच में ने आपने पर तीन बीस पे चार चालीस पे चार उसके बाद वाले लिए संगर्स कर दो लो स्कोरिंग मैच होंगे ही ना पिर बॉलर के लिए इसी आपने अभी अभी देखा है कि 200 बना के भी आर गई टीम हा पापास टीम कहा जाए लेकिन ये अनुभवी खिलाडी हर बार कही ना कहीं विपरीत परिस्तितियों से लड़ते हुए जूशते हुए अपने टीम को सही मुकाम पर ले गा है पिछले संसकरन में हमने देखा और आज भी निगाय रहेगी रॉबिन उतपा जैसा खिलाडी ह अबाती राइडू है इन खिलाडियों के लिए क्या कहेंगे एक चेने के लिए ये मिडिल ओर कितना आपको बहतर दिखाई देता है आज जो बाकी टीमों में यंग्स्टर देखते हैं तरह मुझे ऐसा लगता है जिस तरह से हम लोग भी बात कर रहे है राइडू और बाकी जो बैड़ मैं अगर खड़े हो जाते न तो फिर इनके आगे जितने बालर से फेल यह ठीक है यह ऐसे बैड़ समय है कि कहीं भी किसी भी पोजिशन पर इनका यह मांसी ग्रूप से बहुत स्ट्रॉंग है आप देख सकते हैं राइडू को आप देख लो तपा को देख लो जो आल रॉंडर है चैने के रविंजडेजा है यह जितने भी बैट्समैन है यह यहां से बहुत स्टॉंग है क्योंकि मैच इतने खेलें और वो मैच के लें जहां पर इन परिस्तितियों में उनको समझ है कि हमें क्या करना चाहिए लेकिन वही है कि विकेट पर खड़े रह जरूरी कभी मैंने शुरुआत में भूला आप से कि सहीं बहुत जरूरी आपको पहले 15-20 रंग कुद के लिए बनाना है उसके लिए उसके बाद आप टीम के लिए बनाओगे आप सोचोगे कि जाते से पजास का टुला मार दो तो यह तो संभवी नहीं ना और यह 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 जो अनुभवी है वो भी यह गलतिया कर रहे है और आप एक चीज बूरो कपिल की जिसे आपने राइड हुए उसकी बात कहीं तो अभी एक पॉइंट आप बूल गया कि उसमें ब्रावो भी है ब्रावो और जिस आदमी ने 200 विकेट ले लिए बराबरी कर लिए मलिंगा की उस आदमी को आप अलका के तो मानी नहीं सकते फिल्डर अच्छा है बॉलर अच्छा है मोगा पढ़ने पर लॉंग एंडल का इस्तेमाल करना बहुत अच्छा जया अच्छे इस मामले में वेस्ट इंडिस की खासी है थे कि उनके सारे बलने बाद जो यह लॉग एंडल का सब्सक्राइब क्यों क्या करा उसने पहले मैश में बाहर माह चलाया बला स्लिप में केज देके आगा वापस शुरवात में इनिस्टेश स्टेज में उस पिछले सीजन में उसने गलती नहीं करी तो कंसिस्टेंसी जरन बना रहा था तो यह जो छेड़ खाली करने की जो सारा बल्लेबाजी को डूबो देगा ऐसा भी खेलेगा तो यह रहसीमाई विकेट है जिसे अच्छी सर कुछ बोले था आप मैं यह बदावरा कि पिछले संसक्राइब में में देखा कि युए के विकेट इतना बल्लेबाजी को मदद नहीं कर थे तो सब विकेट पर रुक आपको बहुत सयम से बल्लेबाजी करनी है लेकिन होता क्या ही जलबाजी जो बैट्समेन करता है जैसा कि इसाने बताया कि कहीं ना कहीं वो जलबाजी करते हैं कि यह मैं और क्रिकेट में अगर आप खड़े रहते हो तो उसके बास जब रंस आना स्टार्ट होते हैं तो मैं आप शुरुआत में अपना विगेट विग क्या जाओके तो लड़ोगे किस से और गेंट बाजो को भी आपको इतना टार्गेट देना पड़ेगा एगी जो इनका मौरा लोरा ही कर देते हैं आप शुरूआत में दो तिन विगेट देगे तो वो तो तो अगर जाए बालर केल राहूल का विगेट ले लेता है यह में सोनी का विगेट ले लेता है तो उसका कॉंफिदेंस लेवल बढ़ जाता है फिर वो जो दूसरे बले बाज आते ना उनको उसको रखता है मैंने एमेस का विगेट लिया है मैंने केल राहूल का विगेट लिया है तो यह मेरे च मुकाबले में उसमें अमने देखा अब बात कर लेते हैं फेवरेट टीम का सर आज लखनौ या चिन्नाई कौन सी टीम पसंद है और क्यों पसंद है वे एक्स्पिरियंस के आदार पे तो चिन्नाई पसंद है मुझे कुछ नो कुछ एक्स्ट्राओर्डिनरी लगनाउ को करना पड़ेगा क्योंकि देखो चन्नाई के पास खोने के लिए सब कुछ है इनके पास खोने के लिए कुछ भी नहीं है तो हर आदमी को जी जान से खेलना मोलेगा और अपनी रेपूटेशन मनानी पड़ेगी उनकी रे सब्सक्राइब करें लिए उसी की खा रहा है सारी बेटके तो क्या वजय है बताओ कि आप मुंबे इंडियन को भी जेख लो शुरुवात हमेशे भी बंडी में उनकी लेकिन शुरुवात बंडी रहती है बाद में फिर तीन-चार में चार जाते हो फिर कून क्या खेल रहा कुछ पता नहीं चलता और अभी तो बहुत सारे चेंज़ेस हुए तो यह लेकिन यह मुंबई की इसकी जो चेंड़ने वाली जो टीम है इसमें चेंज़ेस बहुत कम है चेंज़ेस लगाता है कि एक टीम खेलती है और जादर यह दोनी की आदत है कि वह जो प्लेंग तो आपको कब यह कब पूरिशन आएगी जब आप कंसेशन से दिखाओगे और मेरा अवेश खान से यही कहना है कि भी आप पहले खुद की लिए खेलो टीम बात में आती है पहले आप खेलो तो सही आर आप पांच रण दस रण बना पहले आड़ा मार दिया केज दे क्या तो आज टीम पसंद चेड नहीं तो आप से चेड नहीं सर बिलकुल मैंने जर्सी भी चैननही की पहनी है तो सभाली ने उटता मैं भी चैननही के साथ ही हूँ क्योंकि चैननही की जो टीम है हम देख सकते है उसमें जो क्रिकेटर्स हैं उनकी कई शांदार पानिया हमने दे देख स्थिए पहले रचापा है रितुराजगायक वाइप यूग रिगीटर है और आज मोहीन अली मोहीन अली मोहीन अली एक बहुत अच्छ अच्छ ऑब्रेग बॉलर है जिस तरीके से वह बॉलिंग करते हैं लेफ्टी बैस्मन ये उनकी एक प्लिटी एक उनकी उनकी ब फील्ड पे जा रहा हूँ कुछ बहुत अच्छा करूंगा जिसे इस में नहीं और दरशक जो इस मैच को देख रहा है वो भी नगशक जाते हैं तो अपने इसको यह उसे ही नहीं मिला है यह उसने कमया अपने performance से तो इंड यूवाव को भी चाहिए कि एक कमाया और हम तो कि अनुभाव वर्सेस युवा जोश के बीच मुकावला है और चेनई वर्सेस लखनाउ चेनई अनुभावी खिलाडियों से लबरेस टीम है तो दूसी तरफ गुजरात भी चाहेगी कि आज ये मुकावला जीत कर इस टूनामेंड में पॉइंट्स में अपना खाता खोला ज जा सकती कि चेनई की खिलाडियों का और उसके साथ साथ इस पूरी टीम का एक लंबा अनुभा हो है टूनामेंड में इसलिए एक शांदार मुकाबला हमारा इंतजार कर रहा है और देखना खास होगा कि आज वो कौन सी टीम होगी दोनों में से जो अपना खाता पॉइंट का बादा खाता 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 है